अस्सलाम वालेकुम जी। सो यहाँ तक हम लोग अपना logo design कंप्लीट कर चुके हैं। इसके बाद हम इसको अगले स्टेप पे लेके चलते हैं एंड that is हम इसके साथ टेक्स्ट ऐड करेंगे और कुछ टैग लाइंस ऐड करेंगे। तो मैं इन दोनों लीव्स की सिलेक्शन करता हूँ और इसके बाद कंट्रोल जी प्रेस करके इन दोनों को आपस में ग्रुप कर लेता हूँ, राइट। इसके बाद हम इसको थोड़ा सा रिसाइज़ करते हैं और इसके साथ टेक्स्ट को ऐड करके देखते हैं। तो इसकी बॉटम साइड पे टेक्स्ट ऐड करते हैं। इसके बाद जी यहाँ से मैं टेक्स्ट टूल लेता हूँ और हम टेक्स्ट को राइट करते हैं, that is Veeru, right. इसको मैं रिसाइज़ कर लेता हूँ, इसको हम इसकी नीचे ऐड करते हैं, इसको थोड़ा सा मज़ीद रिसाइज़ कर लेते हैं, इसको थोड़ा सा मज़ीद रोटेट कर लेते हैं। ठीक है जी। यहाँ से हम इसको एक टाइप फेस असाइन करते हैं। तो मैं अपने करेक्टर पैनल में जाके यहाँ से राइट करता हूँ जी पॉपिंस और देखते हैं कि how it looks. Poppins medium add करते हैं, इन सब को कैपिटल लेटर्स में कन्वर्ट करके देखते हैं। ठीक है जी। जो करेक्टर्स हैं उनके दरमियान में स्पेस इंक्रीज़ करके देखते हैं। ठीक है जी, ये हमारा टेक्स्ट ऐड हो गया। इसके बाद हम इसके नीचे एक टैग लाइन ऐड करते हैं, that is going to be natural drink. ठीक है, और इसके बाद जी हम इसको जो टाइप फेस असाइन करेंगे वो रेगुलर करके देखते हैं और इसका साइज़ रिड्यूस करते हैं। ठीक है जी, इसको भी कैपिटल्स में ही लिख के देखते हैं, नेचुरल ड्रिंक। इसका साइज़ छोटा करते हैं और इसको थोड़ा सा बड़ा करते हैं। ठीक है जी, ये तो हमने कुछ अपना टेक्स्ट ऐड कर दिया, फॉन्ट्स, टाइप फेसेस उसको असाइन कर दिए, नीचे हमने टैग लाइन एक ऐड कर दी। So this is how our logo looks at this moment. इसके बाद हम इसके रिस्पॉन्सिव वेरिएंट्स बनाएंगे। तो रिस्पॉन्सिव वेरिएंट्स क्या होते हैं सबसे पहले मैं आपको वो दिखाता हूँ। तो एक वेबसाइट है that is responsive logos dot C O dot U K. आप इस वेबसाइट पे जाएंगे तो आपको ब्रांड्स के logos नज़र आएंगे।
and you would be very familiar with these brands, ठीक है। और अगर मैं इसको ब्राउज़र को, इसकी जो विड्थ है उसको कम करूं, सो ये मेरे पास ब्राउज़र है, इसकी मैं विड्थ यहाँ से कम करता हूँ, ठीक है। सो आप देखिएगा कि जो logos हैं उन पे क्या इफ़ेक्ट आएगा। सो यहाँ पे एक ब्रेक लगा, so this is going to be जो छोटी स्क्रीन्स होती हैं जिसकी विड्थ कम होती है, या जो टैबलेट्स आप यूज़ करते हैं, आई पैड्स यूज़ करते हैं, सो उसके ऊपर आपको ये logo कुछ इस तरह से नज़र आएगा। अगर स्क्रीन मज़ीद छोटी होती है तो ये logo मज़ीद अपने आप को मिनिमल वर्जन में लेके चलता जा रहा है, और अगर मज़ीद हम इसको रिड्यूस करते हैं तो मे बी कुछ logos के ऊपर इस ब्रेक डाउन का भी इफ़ेक्ट पड़ा होगा, ठीक है। तो ये एक किस्म का एक मोबाइल वर्जन है और उसके ऊपर अगर कोई ब्रांड अपनी प्रोडक्ट्स को डिस्प्ले कर रहा है तो वो अपना मिनिमल वर्जन यहाँ पे डिस्प्ले करेगा जो कि उसी logo को, उसी कंपनी को रिप्रेजेंट कर रहा है, और पीपल कैन स्टिल रिकग्नाइज कि ये जो मार्क्स हैं ये किस कंपनी की तरफ से हैं। For example this is a mark from Kodak, ये टैबलेट वर्जन है और ये इसका फुल वर्जन है, ठीक है। इसी तरह से मज़ीद कुछ और logos को देखते हैं, लेवाइस को देखते हैं, ये इसका फुल वर्जन है, ये इसका टैबलेट वर्जन है और ये इसका सबसे जो मिनिमल वर्जन है, ठीक है जी। सो डिज्नी को देखते हैं, डिज्नी अपने आप को कैसे रिड्यूस करता है। सो वॉल्ट डिज्नी, और ये इसका एक कंप्लीट वर्जन है। इसके बाद जी हम किसी और फॉर एग्जांपल नाइकी को देख लेते हैं। So Nike Air, this is Nike, और अगर इनका सिर्फ ये जो मार्क है ये भी रह जाता तो people can still recognise that this mark is from Nike. तो कोका कोला अपने आप को कैसे एडजस्ट करता है, ठीक है जी। सो कुछ इस तरह से responsive logos बनाना दैट इज़ वेरी इंपॉर्टेंट। तो इसके लिए अब इसके मुख्तलिफ वेरिएंट्स बनेंगे, आ, जैसा कि ये हमारे पास इसका for example we we are considering this is a complete version. इसके अलावा अगर हम इसका एक और वर्जन क्रिएट करते हैं, so we will remove this tag line, तो ये हमारा एक और वर्जन क्रिएट हो गया। और अगर हम इसका मज़ीद एक मिनिमल वर्जन क्रिएट करते हैं, so we will remove this zero. और ये जो लीव्स हैं, अगर हम इसको कुछ इस तरह से लिखते हैं, कुछ इस तरह से एडवर्टाइज़ करते हैं और बहुत अरसे के लिए लोग आ, हमारे पानी को परचेज़ करते हैं, सो ये जो लीफ हैं ये लोग इससे फेमिलियर हो जाएंगे। और अगर हम सिर्फ लीफ को प्रेजेंट करते हैं in the future, after 10 years, after 5 years, तो people can recognise that these leaves representing Viru, ठीक है, द नेचुरल ड्रिंक। तो ये हमारे पास इसके वेरिएंट्स हैं। इसके बाद एक और इंपॉर्टेंट चीज़ है कि हमें इसके एक तो हॉरिजॉन्टल वर्जन है जहाँ पे टेक्स्ट नीचे लिखा हुआ है, सो हमने एक और वर्जन क्रिएट करना है जहाँ पे जो ये जो मार्क है इसको हम लेफ़्ट साइड पे ऐड करेंगे और अपने टेक्स्ट को राइट साइड पे ऐड करेंगे, ठीक है। तो इसको भी हमें एडजस्ट करना पड़ेगा क्योंकि बहुत सारी जगहों पे आपको सिर्फ और सिर्फ वर्टिकल वर्जन यूज़ नहीं करना बल्कि हॉरिजॉन्टल वर्जन्स भी आपको इस्तेमाल करने पड़ेंगे। सो इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि आपके पास दोनों वर्जन्स अवेलेबल हों, ठीक है जी। तो for example we are going with this one, और इसका नेक्स्ट वर्जन क्या होगा, इसमें से टैगलाइन रिमूव हो जाएगी और इसमें हम जो फॉन्ट है उसको थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, सो जो साइज़ है, और इसको मज़ीद रिड्यूस कर लेते हैं, ठीक है। तो कुछ इस तरह से भी इसका हॉरिजॉन्टल वर्जन बन सकता है और एक बिल्कुल सिमिलर होगा जो थर्ड वन वाला होगा। This is the minimal version of our logo, ठीक है। इसको हम स्मॉल साइज़ में भी रिप्रेजेंट कर सकते हैं, स्मॉलेस्ट साइज़ के अंदर, और इसको बड़े से बड़े साइज़ में भी प्रेजेंट किया जा सकता है। जैसा कि मैं किसी वेबसाइट पे जाता हूँ और यहाँ पे जाके आप देखें जो responsive logos है इनका ये एक मार्क आपको नज़र आ रहा है। So this is the minimal version जो कि इस कंपनी को, इस वेबसाइट को रिप्रेजेंट कर रहा है। तो अगर आपको इस फेव आइकॉन की जगह पे अपने लोगों को प्रेजेंट करना है सो आपको इसी मार्क को यूज़ करना पड़ेगा। तो दिस इज़ वेरी इंपॉर्टेंट कि आप अपने मार्क को जो भी आप डिज़ाइन कर रहे हैं उसको बड़े से बड़े स्केल में भी देखें और उसको छोटे से छोटे स्केल में भी देखें कि क्या जो आप कॉन्सेप्ट दिखाना चाह रहे थे, रिफ्लेक्ट करना चाह रहे थे, वो आपको स्टिल नज़र आ रहा है, पता चल रहा है। So these are the few versions जो कि आपको क्रिएट करने पड़ेंगे। इसके बाद जब ब्लैक्स में आप लोग वर्जन्स क्रिएट कर लेंगे then you can go with the colours, ठीक है। तो हम इसी logo design को उठाते हैं और इसको हम कलर्स असाइन करते हैं। तो यहाँ से कलर असाइन करते हैं जी ब्लू, इसको ब्लैक ही रहने देते हैं, और maybe you can assign a dark blue of it, the darker version.
ठीक है, तो you can try different colours. इसको हम लोग ग्रीन करके देखते हैं कि ग्रीन में ये कैसा नज़र आता है। ठीक है जी, इसको एक और कलर असाइन करते हैं, that may be the another blue. ठीक है, तो आपको जो कलर पसंद आए उसके बाद आप अपने क्लाइंट के साथ इसको शेयर कर सकते हैं। अगर आपकी कोई ऑडियंस है आप ऑडियंस के साथ शेयर कर सकते हैं एंड लेट देम डिसाइड कि उनको कौन से कलर्स पसंद आते हैं। या अगर आपके कोई ब्रांड कलर्स हैं, आप अपने logo को रीडिज़ाइन कर रहे हैं या किसी क्लाइंट के logo को रीडिज़ाइन कर रहे हैं, तो आपको ये देखना पड़ेगा कि ऑलरेडी जो उसने कलर्स यूज़ किए थे, जो ब्रांड कलर्स यूज़ करता है, उन्हीं कलर्स को आप इन अपने नए डिज़ाइन में यूज़ करने की कोशिश करें। इसके अलावा जहाँ पे हमने फ़ॉन्ट यूज़ किया था, इट्स वेरी इंपॉर्टेंट कि अगर आप किसी logo को रीडिज़ाइन कर रहे हैं और ऑलरेडी उस ब्रांड की स्टाइल गाइड्स बनी हुई हैं, तो उसमें से देखें कि वो अपने ब्रांड के लिए कौन से फ़ॉन्ट्स को यूज़ करता है। So try to use similar font और एग्जैक्टली द सेम फ़ॉन्ट। तो उसके बाद for example we are going with this one, क्योंकि लीफ रिप्रेजेंट कर रहे हैं नेचुरल प्रोडक्ट को और जो ब्लू कलर है दैट इज़ रिप्रेजेंटिंग वाटर। तो बाकी दो कलर्स को हम इस वक्त स्किप करेंगे और we will create mockups using this version. ठीक है जी, so this is the overall process. ये एक logo design का प्रोसेस है, आप इसको मज़ीद रिफाइन कर सकते हैं, आप इसमें मज़ीद काम कर सकते हैं। So this is the quickest way to showcase you that how to design a logo. इसके बाद हम लोग इसके मॉकअप्स क्रिएट करेंगे and then we will move on to the next module. See you in the next lesson. Thank you so much.